नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं CineMahaul और मैं AjayBrahmatmaj. आज मैं एक डॉक्यूमेंट्री छायांकन की चर्चा करूंगा। छायांकन जिसका निर्माण और निर्देशन हेमंत चतुर्वेदी ने किया है, जो खुद एक सिनेमेटोग्राफर रहे हैं। इस डॉक्यूमेंट्री के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है और जब भी आपको मौका मिले तो इसे ज़रूर देख लीजिएगा। ये कुछ दिनों में हो सकता है किसी फेस्टिवल में या कहीं और आपको दिखाई पड़ जाए। मुझे एक विशेष प्रबंध के जरिए यह देखने का मौका मिल गया, इसलिए मैं चाहता हूं कि इस डॉक्यूमेंट्री के बारे में आपसे कुछ शेयर करूं। बात आगे करूं इसके पहले मैं चाहूँगा कि आप CineMahaul को सब्सक्राइब कर लें और Buy Me A Coffee link पर जाकर मेरे लिए कॉफ़ी खरीदें ताकि मैं आपके लिए इस प्रकार के वीडियो जुटा सकूं। हेमंत चतुर्वेदी हिंदी फिल्मों के सिनेमेटोग्राफर, इन्होंने स्वयं के अभ्यास से सिनेमेटोग्राफी सीखी। बताते हैं कि सेंट जेवियर्स कॉलेज में पढ़ने के दौरान जहांगीर चौधरी को देख इनका मन हुआ कि मुझे भी सिनेमेटोग्राफी सीखनी चाहिए। इसके बाद वे जामिया मिलिया चले गए। जामिया मिलिया से लौटने के बाद मुंबई में उन्होंने कई सिनेमेटोग्राफर से संपर्क किया, लेकिन संयोग ऐसा कुछ रहा कि उन्हें किसी ने अपना सहायक नहीं बनाया। गोविंद निहलानी जरूर राजी हो गए थे, वे तैयार भी थे, लेकिन शूटिंग शुरू होने के पंद्रह दिन पहले उन्होंने बता दिया कि भाई विजय तेंदुलकर के बेटे को मैंने अपना सहायक चुन लिया है। खैर, हेमंत चतुर्वेदी हिम्मत नहीं हारे, वे सिनेमेटोग्राफी के गुर सीखने में लगे रहे और फाइनली धीरे-धीरे आगे बढ़ते-बढ़ते उन्होंने कंपनी जैसी फिल्म की फोटोग्राफी की। कंपनी के बाद 15 पार्क एवेन्यू भी उन्होंने किया, मकड़ी भी किया, मकबूल भी किया विशाल भारद्वाज के साथ, और इस तरह लगातार व्यस्त होते चले गए। लेकिन फिल्म इंडस्ट्री के रवैये से वे हमेशा दुखी रहते थे। यहाँ जिस प्रकार से काम की इज्जत नहीं होती है, प्रतिभाओं की इज्जत नहीं होती है, इस बात से वे बहुत दुखी रहते थे। और फाइनली ऐसा हुआ कि 2015 में ब्रदर्स फिल्म के रिलीज़ के बाद जब देखा उन्होंने उसका हश्र, अक्षय कुमार सिद्धार्थ मल्होत्रा की फिल्म थी, आप जानते होंगे, धर्मा प्रोडक्शन की। इस फिल्म का हश्र देखने के बाद से उनको टोटल विरक्ति हो गई और वे इंडस्ट्री छोड़कर चले गए। इंडस्ट्री छोड़ने के बाद उन्होंने काफ़ी मंथन चिंतन किया और उन्हें ऐसा कुछ आभास हुआ, एहसास हुआ कि उन्हें अपने अग्रजों पर, सिनेमेटोग्राफर्स पर कुछ काम करना चाहिए, उन पर डॉक्यूमेंट्री करनी चाहिए, उनसे बातें करनी चाहिए, उनके अनुभवों को एकत्रित करना चाहिए, उनके विचारों को संकलित करना चाहिए और इस उद्देश्य से उन्होंने छायांकन का काम शुरू किया। छायांकन एक बहुत ही खूबसूरत डॉक्यूमेंट्री है जो बगैर किसी शोर शराबे के चौदह सिनेमेटोग्राफर के जीवन में झांकने की कोशिश करती है, सवाल जवाब के जरिए, उनके उद्गारों के जरिए। और हम सिनेमेटोग्राफी के बारे में, फिल्म इंडस्ट्री के बारे में, यहाँ के स्टार्स के रवैयों के बारे में बहुत कुछ धीरे-धीरे जानते हैं। हम उन सारे कैमरामैन को करीब से सुनते और समझते हैं और उनकी मुश्किलों को भी समझ पाते हैं। फिल्म की शूटिंग करना कोई मामूली काम नहीं है। हालांकि इधर डिजिटल होने के बाद यह थोड़ा आसान सा हो गया है क्योंकि तुरंत आप रिजल्ट देख सकते हैं, लेकिन ऐसा भी दौर था जब शूट होने के बहुत दिनों के बाद पता चलता था कि एंड रिजल्ट क्या हुआ। कैमरामैन निर्देशक की सोच को पर्दे पर उतारता है। सिर्फ प्रकाश व्यवस्था ही उसका काम नहीं होता है, उसका काम यह भी देखना होता है कि उसके कलाकार अपने किरदारों को सही ढंग से एक्सप्रेस कर पा रहे हैं और वह उनको कैद कर पा रहा है, तभी फिल्म का प्रभाव बनता है। सिनेमेटोग्राफी की समझदारी और व्याख्या की तो ये हालत है कि अगर खूबसूरत वादियों में शूटिंग हो गई हो तो लोग कहते हैं कि इसकी फिल्म की फोटोग्राफी बहुत अच्छी थी। वहीं किसी अंधेरे गोदाम में शूट किया गया हो तो उन्हें लगता है कि ये क्या फोटोग्राफी हुई। तो मुझे लगता है कि समीक्षकों, दर्शकों को भी सिनेमेटोग्राफी की बारीकियां समझने की ज़रूरत है। बारीकियों में न जाएं, लेकिन थोड़ी बहुत तो जानकारी होनी चाहिए। मुझे यकीन है कि आप अगर इस डॉक्यूमेंट्री को देखेंगे तो आपके दिमाग के पटल खुलेंगे, आप थोड़ा बहुत ज़्यादा करीब होंगे सिनेमेटोग्राफी समझने के। इस फिल्म में हेमंत चतुर्वेदी ने चौदह नाम है, इसलिए मैं देख के बताऊंगा। PeterParera, A K Bir, Varun Mukherjee, Jahangir Chaudhary, BabaAzmi, IshwarBidri, Kamalakar Rao, PravinBhatt, Dilip Khanna, Nadeem Khan, Govind Nihalani, Sunil Sharma, R M Rao और इस डॉक्यूमेंट्री में वहीदा रहमान भी हैं। वहीदा रहमान ने भी अपने अनुभव शेयर किए हैं। इस फिल्म को देखते हुए अजीब सा एहसास होता है। PeterParera की आंखों की रोशनी चली गई है। इस डॉक्यूमेंट्री के निर्माण के बाद रिलीज होने के पहले IshwarBidri का निधन हो गया है। नदीम खान कोमा में हैं। HemantChaturvedi चाहते हैं कि इस फिल्म का एक प्रदर्शन हो मुंबई में, जहां ये अपने अग्रजों को, अपने वरिष्ठों को यह फिल्म दिखा सकें और साथ ही इंडस्ट्री के और भी लोग इस फिल्म को देख सकें। जल्दी ही यह फिल्म आ जाएगी, किसी न किसी प्लेटफॉर्म पर भी आ सकती है, ओटीटी प्लेटफॉर्म पर, या फिर जैसा कि मैंने कहा देश में इतने सारे फेस्टिवल हो रहे हैं, किसी फेस्टिवल में आप देख सकते हैं। इस फिल्म की चर्चा के जरिए, इस डॉक्यूमेंट्री की चर्चा के जरिए अब मैं यह सिलसिला शुरू कर रहा हूँ कि डॉक्यूमेंट्री की भी बातें किया करूँगा और उनके बारे में आपसे कुछ शेयर करूँगा। मुझे लगता है कि डॉक्यूमेंट्री एक बहुत प्रभावशाली माध्यम है जिसके ज़रिए हमारे देश के अनोखे फिल्मकार बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं। और इस साल ऑस्कर में भी भारत से एक डॉक्यूमेंट्री ही गई है। उम्मीद की जा रही है कि इसे ऑस्कर मिल सकता है। शुक्रिया, मेहरबानी, धन्यवाद। आप देखते रहें CineMahaul, फिर मिलेंगे।